नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों SSC CPO का एग्ज़ाम 29 जून 2024 को ख़त्म हो चुका है। टोटल नौ शिफ्ट में जो आपका एग्ज़ाम हुआ है, अभी तक कोई भी री एग्ज़ाम की अपडेट एसएससी की तरफ से नहीं आई है। कहने का मतलब यहाँ पर 27, 28 और 29 जून को एग्ज़ाम खत्म होने के बाद जो लाखों कैंडिडेट आंसर की का इंतज़ार कर रहे हैं अभी, तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी के ऑफिशियल डाटा के अकॉर्डिंग सीपीओ या फिर कह सकते हो एसएससी सब इंस्पेक्टर एसआई जो दिल्ली पुलिस सीएपीएफ में 2024 एग्ज़ाम्स की आंसर की कब आएगी और लगभग इस डाटा के एक्यूरेट आपको आंसर की देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस हेतु एसएससी का पास्ट डाटा देखते हैं। ऑफिशियल जो आंसर की लेटेस्ट 2023-24 में रिलीज़ की गई है, जिसमें री एग्ज़ाम था उसकी कब आई और जिसमें नहीं था री एग्ज़ाम उसकी कब आई। तो यहाँ पर अपन नीचे देखते हैं। बाकी लेटेस्ट और त्वरित अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे कि टोटल अभी अपन सात एग्ज़ाम्स का डाटा देखने वाले हैं। एसएससी क्या कर रही है और एसएससी में अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है। जो अभी आंसर की का इंतज़ार कर रहे हैं और उन्होंने प्रैक्टिस की है प्रीवियस पेपर से, तो उनका सिलेक्शन सुनिश्चित हो जाएगा। बाकी जो प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, डायरेक्टली एग्जाम देने जाते हैं, पचास परसेंटेज तैयारी के साथ ही वो अपना एग्जाम्स अटेम्प्ट कर पाते हैं। अभी ये वीडियो देख रहे हो तो आप हो एक लक्की व्यूअर, क्योंकि आप ये वीडियो एक बेहतरीन ऑफर और डील के दौरान देख रहे हो और इसको मिस मत करना। तीस जून से पहले पहले यदि आप टेक्स्ट बुक Pass Pro लेते हो तो लोवेस्ट प्राइस में ये डील मिल जाएगी। वैसे बिना ऑफर के पूरे जून मंथ में ये प्राइस आपके चार सौ निन्यानवे के आसपास चली थी। अभी बेहतरीन डिस्काउंट आपको टीटीजी के कूपन कोड के साथ में बारह परसेंटेज का अतिरिक्त डिस्काउंट मिल जाएगा। Pass Pro का मतलब प्रीवियस ईयर के जितने पेपर है वो एज ए मौका आप लगा सकते हो। एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, रेलवे का हो, बैंकिंग का हो, एक साल की वैलिडिटी में एक बार पास ले लिया ना, जो भी एग्जाम्स आएगा और उनके प्रीवियस ईयर के पेपर सहित उन पर आधारित आप मॉक टेस्ट दे पाएंगे, उनका एनालिसिस करके और स्मार्ट तरीके से विश्लेषण करेंगे कहाँ का कमियाँ है, कौन सा सेक्शन में सब्जेक्ट में बार बार आपके सवाल गलत हो रहे हैं, उसको सुधारते हुए बाकायदा आपकी पचास परसेंटेज तैयारी मॉक टेस्ट से कंप्लीट होती है और पचास परसेंटेज यहाँ पर आपका सिलेबस है, रिवीजन है और कंटिन्यूटी है, कितना कॉन्फिडेंस है, टाइम मैनेजमेंट वगैरह मॉक टेस्ट प्रैक्टिस से ही कंप्लीट हो पाएंगे। तो जिनको नहीं पता है कैसे Pass Pro ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, सबसे नीचे एक डेमो वीडियो मिलेगा, उसको चेकआउट करना, लिंक से देखना कैसे ज्वाइन करना, आपको डिटेल मिल जाएगी। फिलहाल आप ये डाटा चेकआउट कीजिएगा। एसएससी जेई से बात करते हैं, जो लेटेस्ट आंसर की जारी की है एसएससी ने, एसएससी जेई एग्जाम 2024 है। एग्जाम होता है पाँच से सात जून 2024, पाँच छः सात तीन दिवस का एग्जाम होता है, कोई भी री एग्जाम नहीं हुआ। आंसर की आ गई बारह जून 2024 को। आपको बता दूं SSC CPO का एग्जाम भी तीन दिवस हो रहा है।
27, 28 और 29 जून। री एग्ज़ाम सीपीओ की अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आई है। जो भी एग्ज़ाम किसी भी सेंटर विशेष शिफ्ट का कैंसिल होता है तो उसके रीशेड्यूल या फिर कैंसिल का नोटिस, जैसे आपने सिलेक्शन पोस्ट में देखा था, काफ़ी सेंटर के एग्ज़ाम कैंसिल हुए और उनको रीशेड्यूल किया गया। इस प्रकार सीपीओ में नहीं देखने का मिला, तो री एग्ज़ाम नहीं हो रहा है अभी तक की लेटेस्ट अपडेट के अकॉर्डिंग। जो सभी एग्ज़ाम शिफ्ट खत्म होने के बाद बात कर रहा हूँ मैं। आंसर की की डेट एसएससी जेई की आप देखेंगे तो 12 जून थी, यानी एग्ज़ाम 7 जून को ख़त्म हुआ, कोई री एग्ज़ाम नहीं था। बीच में आप डेज देखेंगे तो 4 दिन का गैप है और पाँचवें दिन आंसर की आ जाती है। इससे पहले का और डाटा देखते हैं 5-6 और एग्जाम्स की। एसएससी जीडी 2024 की बात करें, 20 फेब से 7 मार्च 2024 तक एग्ज़ाम हुआ और री एग्ज़ाम भी हुआ 30 मार्च 2024 को। अब लास्ट एग्ज़ाम से आप काउंट करते हो कि आंसर की कब आ रही है। जैसे कि यहाँ पर जीडी का री एग्ज़ाम 30 मार्च 2024 को हुआ और आंसर की आई 3 अप्रैल 2024 को। गैप 31 मार्च, 1 और 2 अप्रैल, यानी 3 दिन का गैप और चौथे दिन आंसर की आपको देखने को मिली। बाकी कुछ इंटरेस्टिंग और पास्ट का डाटा अपन सीपीओ का 23 का देखते हैं। ये तो आपका 24 का एग्जाम है। SSC CPO 23 में एग्जाम होता 3 दिवस, अब की बार भी 3 दिन है, और सीपीओ 23 में भी 3, 4 और 5 अक्टूबर 2003 को टीयर फर्स्ट का एग्जाम हुआ, कोई भी री एग्जाम नहीं हुआ। आंसर की आपको देखने को मिल गई थी 7 अक्टूबर को, यानी 5 का एग्जाम, एक दिन का गैप और दूसरे दिन आंसर की देखने को मिली, यानी वन डे गैप में आपके आंसर की आ गई थी सीपीओ 23 में। इतना फास्ट चल रहा था 2023 में एसएससी। धीरे धीरे डेज बढ़ रहे, ऊपर आप और देखेंगे किस प्रकार डेज 1 से 2 दिन, 2 से 3 दिन, 3 से 4 दिन हो गई। एसएससी जेई 2023 का डाटा देखेंगे, जैसे जेई 2024 में तो 4 दिन का गैप लगा, लेकिन 2023 में जेई का देखेंगे ना तो एक दिन का गैप था। तो अब की बार आप समझ रहे होंगे 2024 में एसएससी क्या कर रही है। जेई का आपके 9 से 11 अक्टूबर को एग्जाम हुआ था तीन से तीन डेज में, और 13 अक्टूबर को आंसर की आ गई थी, यानी 12 एक दिन का गैप। इसी प्रकार यहाँ पर और आप एग्जाम देखेंगे लेटेस्ट के, तो एसएससी दिल्ली पुलिस का जो एग्जाम हुआ है 14 नवंबर से 3 दिसंबर 2023, कोई री एग्जाम नहीं हुआ, और दिल्ली पुलिस में 6 दिसंबर को आंसर की आ गई थी, यानी पाँच, चार और पाँच दिसंबर 2 दिवस का गैप और तीसरे दिन आंसर की आ गई थी। इसी प्रकार एसएससी स्टेनो का आप देखेंगे 12 और 13 अक्टूबर को 2 दिन एग्जाम होता है, और फिर यहाँ पर 14, 15 2 दिन का गैप और 16 अक्टूबर को आंसर की आ जाती है। अब धीरे धीरे आप इस प्रकार एसएससी का शेड्यूल देखेंगे तो अक्टूबर में एसएससी, जब अक्टूबर में 2023 में 7 अक्टूबर 13 अक्टूबर को आंसर की आई, उस समय एक दिन का गैप था। अक्टूबर से आप नीचे ऊपर और बढ़ेंगे, अक्टूबर और दिसंबर में 2 दिन का गैप हो गया, और ऊपर आपने बढ़ा, और किस प्रकार जब अप्रैल में आंसर की आई तो 3 दिन का गैप हुआ, और जून में आंसर की आई यहाँ पर जेई में तो 4 दिन का गैप देखने को मिला। तो 2023 से थोड़ा एसएससी आंसर की देने में यहाँ पर धीरे काम कर रहा है, यानी एक दिन से ये 4 दिन आ गया है। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगाइएगा कम से कम कितना दिन का गैप आपको अभी 2024 में लग जाएगा, 3 से 4 दिन का, क्योंकि 2024 के 2 लेटेस्ट एग्जाम में आपने देख लिया। बाकी एक और मैं इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बता दूं, वो आप देखेंगे सिलेक्शन पोस्ट का। सिलेक्शन पोस्ट फेज 12 का एग्जाम अभी हुआ है 20, 21, 24, 25 और 26 जून 2024 को। अभी जून में सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम सीपीयू से जस्ट पहले था और 26 जून 2024 को सी सिलेक्शन पोस्ट का री एग्जाम भी हो गया। काफ़ी शिफ्ट कैंसिल हुई थी, उनका सभी का री एग्जाम हो गया 26 जून 2024 को। तो कोई पेंडिंग एग्जाम नहीं रहा है सिलेक्शन पोस्ट का। तो लास्ट एग्जाम 26 जून है, आज आपका 29 जून है। तो अब तक यहाँ पर सिलेक्शन पोस्ट के आंसर की नहीं आई है, यानी 27 और 28 जून दो दिन हो चुके हैं, दो दिन का गैप। अभी एक्सपेक्टेड आपके सिलेक्शन पोस्ट की और सीपीयू की दोनों की बता देता हूँ। सिलेक्शन पोस्ट के आपके एक्सपेक्टेड अभी मान लेते हैं ये 4 दिन ले लेते हैं, अब 3 से 4 दिन, या तो कल आपको कुछ अपडेट हलचल देखने को मिल जाएगी, 29 जून आज है, कल यानी 30 जून को, या फिर फिर 1 जुलाई को। अब 4 दिन कंप्लीट हो जाएंगे, 27, 28, 29, 3, 4 दिन का गैप 2024 के लेटेस्ट एसएससी का जो काम करने का तरीका है उसके अकॉर्डिंग आपको 30 जून या 1 जुलाई को सिलेक्शन पोस्ट के आंसर की देखने को मिल सकती है। तो वही एसएससी का टिपिकल जो टाइम है डेज का गैप का, वो फिलहाल 4 दिन, 3 से 4 दिन का है। तो यहाँ पर सीपीयू से भी आप अंदाज़ा लगाइएगा, आज आपके 29 दिन को एग्जाम खत्म हो रहा है, कोई री एग्जाम का अपडेट नहीं है, तो आप कहेंगे 30 जून को आंसर की कतई नहीं आएगी, सिलेक्शन पोस्ट तक की अभी तक नहीं आई है। उसके बाद 1 जुलाई, 2 जुलाई, अब ये 3 दिन है ना, इनमें तो आंसर के आने के बहुत कम चांस है। फिर बात आती है 4 और 5 जुलाई की, तो 4 और 5 जुलाई में इन 2 दिवस में आपको आंसर की देखने को मिल जाती है। यदि इससे पहले सिलेक्शन पोस्ट की आ जाएगी तो बिल्कुल निश्चित रूप से आपको 4 से 5 जुलाई को देखने को मिलेगी। और बीच में कोई संडे वगैरह का गैप नहीं है, संडे आपका कल हो जाएगा 30 जून को। तो यहाँ पर 4 जुलाई को आपके 4 दिन का गैप हो रहा है, बाकी 3 जुलाई को आएगी तो 3 दिन के गैप में आ जाएगी। तो 3, 4, 5 जुलाई ये एक्सपेक्टेड है SSC CPO 2024 के आंसर की का। बाकी आपने डाटा के साथ पूरा विवरण देख लिया है और इस टाइप के बिल्कुल रियलिटी आधारित कंटेंट देखने के लिए फैक्ट के बेस पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। और बाकी टेलीग्राम चैनल पर आपको जो भी अपडेट है सबसे पहले आंसर की आएगी तो मिल जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना, या फिर directly at the rate trend G K search करके टेलीग्राम पर आप ज्वाइन कर सकते हो। और यदि भूल गए तो दोबारा बता दूं, अभी सेल चल रही है एसएससी Pass Pro की लोएस्ट प्राइस की, इसका फ़ायदा उठा सकते हो टीटीजी के कूपन कोड से। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।